Friends, watch full video carefully and अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए नीचे दिए गए रेड सब्सक्राइब बटन को क्लिक करके और उसके साथ वाले बेल आइकन को भी क्लिक जरूर करिए। इससे आपको हर नई वीडियो की नोटिफिकेशंस रेगुलरली मिलती रहेगी।
सवाल है, एक मील प्रति घंटा की गति से चल रही बस के लिए समय तथा दूरी की तुलनात्मक मापनी बनाइए, जिसका आरएफ तिरसठ हजार तीन सौ साठ है। मापनी में बस द्वारा तय की गई दूरी चार घंटे तीस मिनट की दूरी को प्रदर्शित कीजिए। तो देखिए, सवाल इस प्रकार से दिया गया है और इसमें चार घंटे तीस मिनट की दूरी को हमें दिखाना भी है। तो चलिए सवाल को शुरू करते हैं। सबसे पहले यहाँ पर देखिए, आर एफ एक अनुपात तिरसठ हजार तीन सौ साठ लिखा गया है, तो इसी चीज को लिखना है। एक इंच प्रकट होता है तिरसठ हजार तीन सौ साठ इंच। एक इंच प्रकट करता है बराबर तिरसठ हजार तीन सौ साठ इंच। अब ये तिरसठ हजार तीन सौ साठ इंच लिखा गया है, इसका अर्थ ये हुआ कि ये पूरा का पूरा एक मील के बराबर है। चाहे तो आप इसको एक मील भी लिख सकते हैं कि एक इंच प्रकट करता है बराबर एक मील या तिरसठ हजार तीन सौ साठ इंच। अब देखिए, इंच का सवाल है तो जाहिर सी बात है कि इसको हम छः इंच की दूरी पर करेंगे कि छः इंच प्रकट करेगा बराबर मील की दूरी को। तो इसमें कोई कैलकुलेशन भी नहीं है और ये सीधे-सीधे आंसर यहाँ पर छः इंच की दूरी खींचेंगे जिस पर हमें छः मील के भाग बनाने ही बनाने हैं। अब समय की गणना कर लेते हैं और एक मील प्रति घंटा लिखा गया है, यानी कि एक मील की दूरी तय होती है बराबर एक घंटे में। यहाँ पर लिखा गया है एक मील प्रति घंटा, या एक घंटे में कितना चला, एक मील। तो इसी चीज को लिखा गया है कि एक मील की दूरी तय होती है एक घंटे में, तो छह मील की दूरी कितनी होगी, तो यहाँ पर लिखेंगे छह मील की दूरी तय होगी बराबर छह घंटे में।
तो देखिए सीधे सीधे आंसर निकल गया है। हमें यहाँ पर तीनों चीजें मिल गई हैं। यहाँ पर देखिए समय मिल गया है घंटे का, यहाँ पर छः मील का भाग मिल गया है और यहाँ पर दूरी छः इंच की हमें खींचनी है। तो ध्यान रहे, समय तथा दूरी जब भी आप scale बनाइए तो इसमें इन तीन चीजों को ही निकालना होता है। हमारी दूरी कितनी होगी और उस scale के ऊपर हमें छः मील का भाग दिखाना है और नीचे की ओर छः घंटे अर्थात समय का भाग दिखाना है। तो चलिए देखते हैं कि इसका scale किस प्रकार से बनाया जाएगा। तो देखिए सबसे पहले हमें छः इंच की दूरी खींच लेनी है। छः इंच की दूरी, आप चाहें छः इंच की दूरी खींचिए या पंद्रह सेंटीमीटर की दूरी खींचिए, एक ही बात है। तो यहाँ से हम छः इंच की दूरी खींच लेते हैं। ये हो गया एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये हो गया छः इंच। तो यहाँ पर देखिए हमने छः इंच की दूरी खींच ली है। अब यहाँ पर हमें डेढ़ सेंटीमीटर का लंब दोनों तरफ ले लेना है। तो ये हमने डेढ़ सेंटीमीटर का लंब इधर लिया और डेढ़ सेंटीमीटर का इधर ले लिया और इन दूरियों को भी इसी प्रकार से मिला देना है। अब एक चीज देखिए, ये हमने छः इंच की दूरी ली है, यहाँ पर छः मील बनाने हैं और छः घंटे भी बनाने हैं। तो हम ऐसा करते हैं कि छः इंच की दूरी पर अगर हम एक एक इंच का भाग बांटें तो ये छः भागों में बंट जाएगा। तो चलिए निशान बना लेते हैं। ये हो गया एक इंच, दो, तीन, चार और पाँच, इधर हो गया छः इंच। अब ये निशान बने हुए हैं, इनको भी ऊपर तक खींच लेना है इस प्रकार से। तो देखिए ये हमने बना लिए हैं। अब यहाँ पर लिखने का काम हम करते हैं। ये तो हो गया जीरो का भाग, नीचे की ओर हम समय की गणना करेंगे। यहाँ पर छः घंटे दिए गए हैं, तो हम ऐसा करते हैं कि ये एक एक घंटे का भाग हम बांट देते हैं। ये हो गया एक घंटा, ये हो गया दो, तीन, चार और ये हो गया पाँच घंटे।
तो चलिए हमने पाँच घंटे तो इधर बना लिए, अब हमें छः मील का भाग यहाँ पर बनाना है। तो छः मील के लिए यहाँ भी हमको जीरो ही लिखना पड़ेगा और ये हो जाएगा एक मील, दो, तीन, चार और ये हो जाएगा पाँच मील का भाग। अब हमें इधर की ओर इन भागों को भी बांटना है, तो ध्यान रहे ये एक घंटे का भाग है और ये एक मील का भाग है। एक मील में आठ फरलांग होते हैं और एक घंटे में साठ मिनट होते हैं। तो हमें एक रेशियो इस प्रकार से लेना है जिसमें आठ फरलांग और एक तरफ साठ मिनट इनको एक साथ रखा जा सके। तो देखिए हम इसको किस प्रकार से बांट सकते हैं। अगर हम इसके दो दो के भाग करें तो देखिए कितना हो जाएगा, दो, चार, छः और आठ फरलांग यहाँ पर बटेंगे और इसी के हिसाब से देखिए एक, दो, तीन, चार, तो क्या साठ मिनट को हम चार भागों में किसी प्रकार से बांट सकते हैं? तो हम देखते हैं कि अगर पंद्रह पंद्रह मिनट के भाग अगर हम बांटें तो ये साठ मिनट में पूरा पूरा बंट जाएगा और रेशियो होगा पंद्रह, तीस, पैंतालीस और साठ। तो इस प्रकार से हमें इसको बांट लेना है। तो चलिए इसको बांटने का काम करते हैं और हमें खाने कितने खींचने होंगे, हमें खींचने होंगे एक, दो, तीन और चार। तो इस एक घंटे या एक मील के भाग को चार बराबर भागों में बांटना होगा। इस प्रकार से देखिए हमने इंच की ओर लिया है और इसमें साफ-साफ चार भागों में ये बटा हुआ है। तो यहाँ पर देखिए ये हो गया एक भाग, ये हो गया दो, ये हो गया तीन और इधर हो गया चार भाग। तो चलिए इसको लाइन से मिला देते हैं। ये हो गया एक, दो, तीन और ये चार भाग। तो इस प्रकार से हमने इसके चार भाग बना लिए हैं। अब चलिए इसको लिख देते हैं। यहाँ पर हो गया पंद्रह, तीस, पैंतालीस और ये हो गया साठ मिनट के भाग। इसी प्रकार से ऊपर की ओर देखेंगे, ऊपर की ओर मील लिखा हुआ है और एक मील में होते हैं आठ फरलांग, तो इसको आठ बराबर भागों में बांट लिया है। तो ये हो जाएगा दो, चार, छः और आठ, ये हो जाएंगे फरलांग।
तो इस प्रकार से देखिए scale तो बनकर तैयार है, लेकिन एक चीज हमें ये देखना है कि इसमें पढ़ने की जो दूरी बताई गई है क्या वो हम पढ़ पा रहे हैं। तो यहाँ पर देखिए दूरी लिखा गया है चार घंटे तीस मिनट की दूरी बताई गई है। तो चार घंटे ये है और तीस मिनट, हाँ इसमें तीस आ रहा है। हो सकता है कभी-कभी यहाँ पर वो चीज़ नहीं आए जो चीज़ यहाँ पर लिखा गया है पढ़ने के लिए। तो ऐसे में हमें उस चीज़ को लाना ही लाना होता है और उसके इतने भाग हमको करना होता है जिसमें वो भाग अवश्य आ जाए। तो ऐसा नहीं करना है कि यहाँ पर पढ़ने के लिए दिया गया है और यहाँ पर हमने उसके ऐसे भाग किए जिसमें पढ़ने के लिए आए ही ना। मान लीजिए कि यहाँ पर चार घंटे पंद्रह मिनट का टाइम दिया गया है, यहाँ पर हमने अगर इसके दो ही भाग कर दिए कि यहाँ से जीरो से तीस हुआ, तीस से साठ हुआ, तो हमारा पढ़ने वाला पंद्रह का भाग नहीं बनेगा। तो इसको इस प्रकार से नहीं करना है, इसको बीच से इस प्रकार से हाफ कर देना है और इसमें नीचे ऊपर इस प्रकार से काले कर देने हैं कि इन खानों में ये काले पूरी तरह से हो जाएं। तो इस प्रकार से देखिए ये scale बनकर तो तैयार हो गई। अब चलिए पढ़ने का काम करते हैं। चार घंटे बोला गया है तो चार पर हम scale इस प्रकार से ले जाएंगे और ध्यान रहे ये करीब डेढ़ सेंटीमीटर की दूरी हमें यहाँ पर लेनी है और इसको डॉटेड लाइन इस प्रकार से खींच लेना है डेढ़ सेंटीमीटर का। और इसी प्रकार से ये देखिए तीस मिनट का भाग कहा गया है तो हम तीस वाली रेखा को ऊपर डेढ़ सेंटीमीटर तक आगे लेकर जाएंगे डॉटेड लाइन में। तो इस प्रकार से देखिए हमने इसको भी डॉटेड इस प्रकार से खींच लिया है। तो ये जो दूरी है चार घंटे तीस मिनट ही दिखा रहा है और यहाँ पर हमें इस प्रकार से scale रखकर इसको भी डॉटेड लाइन खींच लेंगे और बीच में जगह छोड़ देंगे लिखने के लिए कि ये भाई दूरी कितनी है। तो चलिए इस दूरी को भी लिख लेते हैं। ये दूरी है चार घंटे तीस मिनट की। तो इस प्रकार से देखिए ये समय और दूरी का scale बनकर पूरी तरह से तैयार है। यहाँ पर हमें केवल आरएफ और लिख देना है। आरएफ होगा एक अनुपात तिरसठ हजार तीन सौ साठ।